कनेक्टिंग रोड यानी कि इसे क्या बोला जाता है? संयोजक छड़। हिंदी में भी नाम इसका जो ध्यान में रखना है आपको, संयोजक छड़, है ना। कनेक्टिंग रोड को क्या बोला जाता है? संयोजक छड़। तो कह रहा है कि कनेक्टिंग रोड का जो बुश बेयरिंग किस पदार्थ का बना होता है, है ना। बुश बेयरिंग जो होता है कनेक्टिंग रोड के अंदर, जैसे स्मॉल एंड सिरे के अंदर जो बुश बेयरिंग होता है वो किसका बना होता है, है ना। बुश बेयरिंग, ये जो बुश बेयरिंग है वो किस धातु का बना होता है। ऑप्शन दिया गया है रबर, तो रबर क्या टिकेगा उस पर। दूसरा जो ऑप्शन दिया गया है तांबा, तीसरा ऑप्शन दिया गया है ब्रॉन्ज, और डी ऑप्शन दिया गया है एल्यूमिनियम। देखिए जरा जसवंत जी, प्रेम दैया जी देखिए, या परवीन दैया जी ने बताया है डी, डी बताया है, है ना। और तरुण जी ने बताया है सी बताया है, है ना। और देखिए जरा, और देखिए तो यहाँ जो ऑप्शन है इलेवेंथ के क्वेश्चन के अंदर तरुण जी ने सी बताया है, जयचंद जी ने क्या बताया है, डी बताया है, मनु जी ने बताया है डी ऑप्शन बताया है। तो यहाँ देखिए जो इलेवेंथ का जो क्वेश्चन है उसके अंदर जो कनेक्टिंग रोड है उसका जो बुश बेयरिंग है वो किसका बना रहता है, ब्रॉन्ज का बना रहता है। ठीक है, तो यहाँ जो राइट ऑप्शन है वो ब्रॉन्ज होगा, है ना। क्या होगा? ब्रॉन्ज होगा। ठीक है, क्या होगा? ब्रॉन्ज होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए जो गजन पिन किसमें फिट किया जाता है, गजन पिन यानी कि गजन पिन या कलाई पिन, मैंने पहले भी नाम बताया, वापस से इनको मैं दोहरा देता हूं। कलाई पिन, रिस्ट पिन, ठीक है ना, गजन पिन के अन्य नाम है। तो बोल रहा है कि गजन पिन किसमें फिट किया जाता है, तो दिया गया है पिस्टन शीर्ष के अंदर। पिस्टन शीर्ष तो हेड होता है जहाँ कंबशन की क्रिया होती है। स्कर्ट जो होता है नीचे का हिस्सा होता है, बिल्कुल पिस्टन के अंदर स्कर्ट भी होता है। हीट डैम जहां ऊपर की ओर कंबशन की क्रिया होती है वो हीट डैम से होता है, है ना। सी भी दिया गया है पिस्टन बोस, है ना। तो देखिए एक बार जरा क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो क्या होगा। तो यहाँ मोनू जी ने आंसर दिया है क्या, सी दिया है आपने। आगे देखिए, है ना, तरुण प्रवीण, जसवंत सिंह जी यादव, है ना। यहाँ जयचंद जी ने बी दिया है और तरुण जी ने सी दिया है, है ना। क्या दिया है, सी ऑप्शन दिया है ट्वेल्थ का। तो मोनू जी और तरुण जी और जयचंद जी, तो यहाँ जो राइट आंसर है वो सी ही है, यानी कि पिस्टन बोस या फिर इसे दूसरा जो नाम है गजन पिन बोस के नाम से भी जाना जाता है। पिस्टन बोस या गजन पिन बोस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ जो राइट आंसर है वो क्या है, पिस्टन बोस या फिर इसको क्या बोलते हैं, गजन पिन बोस भी इसको बोला जाता है। तो यहाँ इसके अंदर जो गजन पिन है वो फिट होती है, ठीक है। कैसे फिट होती है, इस बोस के अंदर फिट हो जाती है गजन पिन। तो इसके तीन प्रकार से फिट की जाती है ये, है ना। गजन पिन तीन प्रकार की होती है, फुल फ्लोटिंग, सेमी फ्लोटिंग और स्क्रू टाइप। तो फुल फ्लोटिंग होती है वो तो बिल्कुल स्वतंत्र घूमती है गजन पिन बोस के अंदर, ठीक है। सर्कलिप के माध्यम से इसको रख दिया जाता है, ठीक है। और जो स्क्रू टाइप जो होती है गजन पिन, उसे क्या कर दिया जाता है, दो स्क्रू के माध्यम से। किसके माध्यम से, दो स्क्रूओं के माध्यम से जो पिस्टन के अंदर ही उसको क्या कर दिया जाता है, कस दिया जाता है, है ना। तो यहाँ जो राइट ऑप्शन है वो क्या है, सी है, बिल्कुल ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए बिल्कुल बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अक्सर प्रतियोगी जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उनमें पूछा जाता है, है ना। तो देखिए पिस्टन के द्वारा इंजन सिलेंडर में कौन सा चालन किया जाता है। तो पिस्टन किस प्रकार की जो गति है वो करती है, गति गति कौन सी करती है भाई, किस प्रकार का चालन करती है। ऑप्शन देखिए जरा, देवेंद्र जी, जसवंत जी, तरुण साहब, जयचंद सिंह जी, देखिए जो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, है ना। मैं वेट कर रहा हूं, फिर आगे मैं चल रहा हूं, है ना, क्वेश्चन पे। तो जो पिस्टन के द्वारा जो सिलेंडर के अंदर जो गति की जाती है वो किस प्रकार की गति होती है, देखिए जरा ऑप्शन दीजिए, है ना। तो प्रवीण साहब ने बताया है ए, क्या बताया है? ए, ऊपर नीचे की गति, ठीक है। और, और देखिए जरा अपना रिस्पॉन्स दीजिए, है ना, फिर आगे बढ़ते हैं, है ना। यहाँ जसवंत सिंह जी यादव ने बताया है ए, और मंजीत साहब ने बताया है सी, है ना। तो देखिए यहाँ ऑप्शन में है ऊपर नीचे, टेढ़ा मेढ़ा, दोलनात्मक और डी है सीधा। तो मैं आपको बता दूं जो राइट आंसर है वो ए है, ऊपर नीचे। इसे बोला जाता है, क्या बोला जाता है? रेसिप्रोकेटिंग मोशन। ध्यान में रखना, जो दूसरे नाम आ जाएंगे रेसिप्रोकेटिंग मोशन, अर्थात दूसरा जो नाम है इसका वो होता है प्रत्यागामी गति, प्रत्यागामी गति। तो निमी पैटर्न के अनुसार जब नाम आएगा तो इसे प्रत्यागामी गति भी बोल सकते हैं, ऊपर नीचे की चाल है वो भी बोल सकते हैं इसको, तो ध्यान में रखना, ठीक है। तो पिस्टन की जो ऊपर नीचे की जो चाल होती है उसे रेसिप्रोकेटिंग मोशन या फिर उसे प्रत्यागामी जो गति है उसके नाम से इसे जाना जाता है, ठीक है। क्या बोला जाता है? ऊपर नीचे की चाल। पिस्टन सिलेंडर के अंदर टीडीसी से बीडीसी, कहां कहां चलती है? टीडीसी से बीडीसी और बीडीसी से टीडीसी। तो बीडीसी क्या है? टॉप डेड सेंटर, वह उच्चतम केंद्र बिंदु या अंतिम छोर जिससे और ऊपर पिस्टन नहीं जा सकता, ठीक है। बीडीसी अर्थात बॉटम, वह निचतम केंद्र बिंदु या अंतिम छोर जिससे और नीचे पिस्टन नहीं जा सकता, ठीक है। तो यहाँ बिल्कुल सही आपने जो राइट आंसर बताया है वो क्या है? ए है, यानी कि ऊपर नीचे की गति, जिसे रेसिप्रोकेटिंग मोशन या प्रत्यागामी गति के नाम से जाना जाता है। तो इन नामों को भी जरा आप ध्यान में रखिएगा, क्योंकि अक्सर क्वेश्चन जो होता है वो घुमा के आता है। और जो निमी पैटर्न के अनुसार जो नाम होगा वो क्या होगा? प्रत्यागामी गति, यानी कि क्या होगा? प्रत्यागामी गति, ठीक है। रेसिप्रोकेटिंग मोशन जो है ये इंग्लिश शब्द है, लेकिन कई बार इसका भी समावेश कर देते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पिस्टन स्कर्ट में क्षैतिज स्लॉट क्यों बनाया जाता है? पिस्टन स्कर्ट में क्षैतिज स्लॉट क्यों बनाया जाता है? ठीक है, रिस्पॉन्स दीजिए, है ना, अपना। क्षैतिज स्लॉट क्यों बनाया जाता है? देखिए जरा ऑप्शन दीजिए। यहाँ जो बताया गया है कि भाई ये जो क्षैतिज स्लॉट है वो क्यों बनाया जाता है? हम्म, प्रवीण दैया जी ने बताया है सी। और देखिए भाई, उष्मा पारेषण रोकने के लिए। हम्म, और बताइए जरा। तो देखिए यहाँ ऑप्शन दिया गया है पिस्टन विस्तार को रोकने के लिए, बी ऑप्शन दिया गया है तेल प्रवाहित करने के लिए, और सी ऑप्शन है ऊष्मा पारेषण को रोकने के लिए, और डी ऑप्शन है गैस प्रवाहित करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ जो राइट आंसर है वो सर ने जो बताया है ऊष्मा पारेषण को रोकने के लिए ये जो है क्षैतिज स्कर्ट दिया जाता है। ठीक है, और टी स्लॉट, स्लॉट देने का मतलब ये होता है, अगर स्लॉट होता है तो स्लॉट का मतलब होता है उसके विस्तार को रोकने के लिए, है ना। अगर पिस्टन विस्तार को रोकने का जो ऑप्शन आता तो वो आता कि इसके अंदर स्लॉट क्यों दिए जाते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए जरा, देखिए स्क्रीन पे अगला जो क्वेश्चन है। सॉरी, पूछ की दिक्कत है मेरी वाइफ को आ रही है, बड़ा मुश्किल आ गया कभी क्लास। तो यहाँ बताया गया है हीट डैम का किसी पिस्टन में क्या कार्य है? हीट डैम का किसी पिस्टन में क्या कार्य है? ठीक है, देखिए जरा। सी, पंद्रह का जो ऑप्शन है वो देखिए, हीट डैम है, उसका क्या कारण है? अच्छा अच्छा अच्छा, है ना। तो देखिए हीट डैम का किसी पिस्टन में क्या कार्य है, तो वो देखिए, है ना। जय चंद जी, प्रवीण जी, है ना, देखिए जरा। तो यहाँ ऑप्शन भी दिया गया है ऑयल पास करना, बी है पिस्टन हेड की ऊष्मा पारेषण को रोकना, और डी है, सॉरी सी, यहाँ क्रम थोड़ा सा उल्टा हो गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, उसमें से कोई नहीं, और गैस पास करना, ठीक है ना। हीट डैम का किसी पिस्टन में क्यों दिया जाता है, इसका काम क्या है, तो वो देखिए जरा, है ना। पंद्रह का जो ऑप्शन है, पंद्रह का जो क्वेश्चन है उसमें देखिए, तो यहाँ जो राइट आंसर होगा, पिस्टन का जो हेड है कि ऊष्मा पारेषण को रोकना, पिस्टन हेड के ऊपर जो ऊष्मा का जो पारेषण है उसको रोकने के लिए ये हीट डैम सेंटर है, फैलाव को रोकने के लिए वो दिया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ जो राइट आंसर है पिस्टन हेड के ऊष्मा पारेषण को रोकने के लिए, फैलाव को रोकने के लिए, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए देखिए ऐसे जो क्वेश्चन है अक्सर एग्जाम में पूछे गए हैं, और ये मोटर मैकेनिक इंस्पेक्टर की जो एग्जाम हुई वहां भी ये पूछा गया था, ठीक है। तो जरा देखिए अगला जो क्वेश्चन है सिक्सटीन का, क्या दिया गया भाई, पिस्टन के व्यास का विस्तार रोकने के लिए, है ना, उसके पिस्टन का जो व्यास है यानी कि फैलने से बचाने के लिए, उसे रोकने के लिए पिस्टन में कौन सा स्लॉट काटा जाता है। तो यहां दिया गया है क्षैतिज, दूसरा है नट, तीसरा है ऊर्ध्वाधर, और इसमें है डी, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो निम्मी पैटर्न के अनुसार लैंग्वेज आने वाली है और इसी प्रकार से ये जो लैंग्वेज है वो आएगी, है ना। तो जरा दे दीजिए आपका रिस्पॉन्स, इसके अंदर आंसर कौन सा होगा। जयचंद जी, प्रेम दैया जी, है ना, प्रवीण दैया जी, जसवंत जी, देखिए जरा सिक्सटीन में। तो यहाँ जो राइट आंसर है मैं बता दी देता हूँ, थोड़ा सा आपको मैं देख रहा हूँ रिस्पॉन्स के लिए कौन सा दे रहे हैं। प्रवीण जी ने बताया है ए, ठीक है। और देखिए जरा, जसवंत जी ने बताया है ए, जसवंत जी ने क्या बताया ए। क्षैतिज क्या होता है, देखा है आपने? क्षैतिज का मतलब क्या होता है, देखिए। और जयचंद सिंह जी ने बताया है सी, है ना, क्या बताया सी, क्षैतिज स्लोट, क्षैतिज स्लोट के लिए बताया है। देवेंद्र जी ने सी बताया है, जयचंद जी ने भी सी बताया। तो यहाँ जो राइट आंसर है, देखिए पिस्टन के व्यास का विस्तार रोकने के लिए पिस्टन में कौन सा स्लोट काटा जाता है, तो वहां ऑप्शन में दिया गया है क्षैतिज, नट और सी है ऊर्ध्वाधर और इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ जो राइट आंसर है वो क्या है, सी, यानी कि ऊर्ध्वाधर जो होता है वो स्लोट कटा होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो देखिए हवा मिश्रित, हवा मिश्रित ईंधन आईसी, आईसी का मतलब आपको पता है आंतरिक दहन इंजन यानी कि इंटरनल कंबशन इंजन, कंबशन इंजन, है ना। हवा मिश्रित ईंधन आईसी इंजन के दहन के लिए प्रयोग किया जाता है। यदि ईंधन में कम ऑक्टेन वैल्यू है तो निम्न दोष होता है। ऑक्टेन, कम ऑक्टेन है, ठीक है। एक आता है सी टेन भी आता है भाई, एक सी टेन नंबर भी होता है, एक ऑक्टेन नंबर भी होता है, है ना? ऑक्टेन वैल्यू है, है ना, सी टेन वैल्यू भी होती है और है ना, वैल्यू बोल दीजिए ये नंबर है। तो इसके कारण क्या होगा, तो ऑप्शन में देखिए क्या क्या दिया गया है ऑप्शन में देखिए, प्री इग्निशन होना, स्पार्क प्लग का जो जीवन काल है वो कम हो जाना, डेटोनेशन और बैक फायरिंग, ठीक है। तो यहाँ हवा मिश्रित ईंधन आईसी इंजन के दहन के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। यदि ईंधन में कम ऑक्टेन वैल्यू है तो निम्न दोष आते हैं।
ठीक है, निम्न दोष आते हैं, दोष तो लगभग सारे आते हैं, लेकिन इसमें मुख्य जो रहेगा वो क्या रहेगा, मुख्य क्या रहेगा, देखिए जरा बताइए, यह मुख्य क्या रहेगा, है ना, जरा देखिए मुख्य क्या रहेगा इसमें। हम्म, ऑप्शन दीजिए। चले तो देखिए, प्रीइग्निशन का मतलब होता है समय से पूर्व दहन प्रक्रिया होना, तो इसे बोला जाता है प्रीइग्निशन या प्रस्फोटन बोला जाता है। ठीक है, स्पार्क प्लग का कम जीवन काल, ठीक है, बैकफायर होगी तो जी जीवन काल भी कम होगा। डेटोनेशन, ये नॉकिंग या डेटोनेशन, ये इस प्रीइग्निशन के कारण अनिश्चित एक आवाज होती है, नॉकिंग या डेटोनेशन होती है इंजन सिलेंडर के अंदर। ठीक है, तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, बैकफायरिंग जो होगी वो होगी इसके अंदर। ठीक है, ऑक्टेन वैल्यू है वो कम हो जाएगी तो बैकफायरिंग की जो समस्या है वो बढ़ जाएगी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सोलेनाइड स्टार्टर आर्मेचर रोटर व चुंबकीय पोल के चारों ओर इस, इस कारण से घूमता है। किस कारण से घूमता है भाई, देखिए किस कारण से घूमता है। सोलेनाइड स्टार्टर आर्मेचर रोटर है भाई, सोलेनाइड पता है ना, सोलेनाइड स्विच कहाँ लगा रहता है? सोलेनाइड जो स्विच होता है वो सेल्फ स्टार्टर के साथ में जुड़ा रहता है। कहाँ? सेल्फ स्टार्टर के साथ, है ना, सेल्फ स्टार्टर के साथ में जुड़ा रहता है सोलेनाइड स्विच। ठीक है, आर्मेचर भी होता है, रोटर है, वह चुंबकीय पोल के चारों ओर इस कारण से घूमता है। ठीक है, देखिए ऑप्शन में दिया गया है आकर्षण, प्रतिकर्षण, कंपन, आकर्षण और प्रतिकर्षण, ये दोनों दिए गए हैं डी के ऑप्शन के अंदर है भाई। देखिए ऑप्शन दीजिए जरा, है ना, आंसर दीजिए। देखिए सोलेनॉइड या स्टार्टर आर्मेचर रोटर व चुंबकीय पोल के चारों ओर इस कारण से घूमता है, तो इसका जो मुख्य जो घूमने का कारण है उसका आकर्षण। ठीक है, वो इससे क्या होते हैं, आकर्षित होते हैं। ठीक है, आपको पता है जैसे रोटेटर है, आर्मेचर है, आपको पता है कि आपने, मैंने पहले आपको पढ़ाया था किसके बारे में, डायनेमो के बारे में पढ़ाया था। तो मैंने बताया था कि अंदर की ओर ये जो डायनेमो बॉडी के अंदर फील्ड कॉइल जो है चुंबकीय वो लगी रहती है, वहां आर्मेचर घूमता है, चुंबकीय बल रेखाओं को काटता है और विद्युत वहां से प्राप्त होता है, ठीक है ना। तो क्या होता है, वहां जो आकर्षण है वही केंद्र बना हुआ है। तो यहाँ भी सोलेनॉइड स्टार्टर आर्मेचर रोटर व चुंबकीय पोल के चारों ओर इस कारण से घूमता है। तो किस कारण से, जो आकर्षण के कारण वो क्या करता है, चारों ओर घूमता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। विस्फोटन से क्या होता है? विस्फोटन से क्या होता है, देखिए जरा, विस्फोटन से क्या होता है या प्रस्फोटन से क्या होता है? देर से प्रारंभ, तेल लीकेज, नोकिंग ध्वनि, इंजन का रुकना, है ना। देखिए जरा, तो देखिए जो विस्फोट होता है इंजन के अंदर, कई बार आपको एक अचानक से धड़ाम की सी आवाज मिलती है, हैमरिंग जैसी, है ना। तो वहां आवाज आती है, तो उस आवाज को बोला जाता है नोकिंग ध्वनि। किसके नाम से जाना जाता है? नोकिंग। नोकिंग ध्वनि के नाम से उस आवाज को जाना जाता है, उस विस्फोट को क्या जाना जाता है? नोकिंग ध्वनि, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इंजन के स्टार्टर मोटर का प्रयोग होता है क्रैंक, स्टार्टर, स्टॉल, आइडलिंग। देखिए जरा, ये जो स्टार्टर मोटर है यानी कि सेल्फ स्टार्टर है, इसका प्रयोग किसके लिए होता है? ठीक है, तो देखिए जो क्रैंक होती है, क्रैंक शाफ्ट जो होती है, क्रैंक शाफ्ट जो होती है उसके पिछले भाग पर एक गोल सा पहिया लगा रहता है, है ना। थोड़ी सी ड्राइंग इसी प्रकार से है मेरी, इसको बोला जाता है फ्लाई व्हील। और इस फ्लाई व्हील के ऊपर क्या लगा हुआ है? रिंग गियर। क्या लगा हुआ है? रिंग गियर, है ना। ये क्रैंक शाफ्ट है, है ना। ये क्या है? पूरी क्रैंक शाफ्ट है, है ना। तो अग्रभाग पर तो इसके लिए क्या रहता है? डैम्पर पुली।
भाग पर तो वाइब्रेशन डैम्पर पुली, और पश्चिम भाग पे लगा रहता है फ्लाईव्हील। तो इंजन के स्टार्टर मोटर का प्रयोग होता है। तो स्टार्टर मोटर जो होता है, ये जो फ्लाईव्हील है इसके ऊपर जो रिंग गियर लगा हुआ है, तो जो स्टार्टर मोटर का जो पिनियन है आगे बढ़कर इस रिंग गियर से मैश हो जाता है। क्या हो जाता है? रिंग गियर से मैश हो जाता है, जिससे फ्लाईव्हील और फ्लाईव्हील से जुड़ी हुई क्रैंकशाफ्ट है वो घूमती है। तो यहाँ जो राइट आंसर वो क्या है? क्रैंक। ठीक है, राइट आंसर क्या है? क्रैंक। तो इस तरीके से जो शॉर्ट में भी नाम है वो उस तरीके से दिए जाएंगे भ्रमित करने के लिए। तो क्वेश्चन को पहचानना है कि पूछा गया गया है, है ना, क्वेश्चन को पहचानना है कि पूछा आपसे क्या गया है। तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? ए होगा, यानी कि क्रैंकिंग जो होगा वो क्या होगा? राइट आंसर होगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।